जय हिंद दोस्तों, मैं विकास भारद्वाज एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग law for RPF LDC के ऐप के बारे में चर्चा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, law for RPF LDC का अपना ऐप प्ले स्टोर पर रजिस्टर कर दिया गया है। तो कैसे उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें क्या कुछ फीचर है उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से आप इस वीडियो इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर वहाँ से नहीं डाउनलोड करते हैं तो प्ले स्टोर पे जाएंगे और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आप सर्च करेंगे RPF LDCE. Play store पे सर्च करेंगे आप लिख करके RPF LDCE. जैसे ही आप इसे लिखेंगे और सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपको बहुत सारे ऐप यहाँ पर दिखेंगे, लेकिन इसमें आपको law for RPF LDC देखिएगा, यहाँ पर आपको दिख रहा है law for RPF LDC. और इसे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपको यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। मेरे पास यह पहले से इंस्टॉल है, आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो इंस्टॉल करते ही आपको यह आपके फ़ोन में आ जाएगा और आप यूज़ करने के बाद इसमें अपना रेटिंग भी ज़रूर दीजिएगा कि इस ऐप में क्या कुछ सुविधाएं आपको अच्छी लगी और क्या कुछ आपको और इस चीज़ में चाहिए। अगर आपको कोई चीज़ नया चाहिए तो उसे भी आप ज़रूर कमेंट करिएगा इस वीडियो के नीचे, ताकि मैं उस इंटरफेस को और ज़्यादा आपके लिए आसान बना पाऊँ। तो चलिए अब देखने की कोशिश करेंगे कि इस इंटरफेस में क्या कुछ आपके लिए दिया गया है। सबसे पहले जैसे ही आप इस ऐप को खोलेंगे तो इस ऐप को खोलने के बाद आपको यहाँ पर एक इंटरफेस दिख रहा होगा, जहाँ पर आपको law for RPF LDC लिखा हुआ दिखेगा ऊपर में। उसके बाएं साइड में मेन्यू बटन है, उस मेन्यू बटन पे आप क्लिक करके भी सारा चीज़ देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आप देख रहे होंगे तो कुछ बैनर्स आपको दिख रहे हैं। इसके बाद नीचे ई बुक का सेक्शन है। ये ई बुक का जो सेक्शन है इसमें आपके लिए ई बुक रखा गया है। पहले से जो law for RPF LDC का पार्ट वन था वो ई बुक यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है और भी फर्दर जो भी ई बुक आएंगे आपको इस सेक्शंस में दिखते जाएंगे। उसके नीचे आपको एक वीडियो का इंटरफेस दिख रहा होगा। तो सभी तरह के वीडियो को यहाँ पर कैटेगराइज कर दिया गया है, जैसे कि RPF act, RPUP act, official language, Indian evidence act, penal code, CrPC, ऐसे करके आपको ये दिख रहा होगा। तो आप वीडियो पर टच करके सारा तरीके का वीडियो जितना भी इसमें इंक्लूड किया गया है उसके बारे में देख लेंगे। उसके बाद नीचे आपको पीडीएफ्स का सेक्शन दिख रहा होगा। तो पीडीएफ वाले सेक्शन में आपको सभी तरह के पीडीएफ यहाँ पर इंक्लूड किए जाएंगे जो कि फ्री है। आप आराम से इसे या तो अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इसी ऐप में आप पढ़ सकते हैं। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप इसी ऐप में पढ़िए, क्योंकि अगर आपके मोबाइल में कोई चीज़ डाउनलोड करते हैं तो फिर समय पर वो आपको दिखता नहीं है और खोजने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। तो यहाँ पे आप वन टच क्लिक में आप उसे व्यू कर सकते हैं और व्यू करने के बाद आपको जो चीज़ें पढ़नी है आप उसे आसानी से यहीं पर पढ़ लेंगे। उसके बाद क्विज़ का सेक्शन रखा गया है। यहाँ पर आपको डेली क्विजेज मिलेंगे।
धीरे धीरे करके इस पे सारी चीज़ें अपलोड की जाएंगी। डेली क्विजेज मिलेंगे, स्टैटिक जीके, करंट अफेयर्स के वीकली और लॉ के संबंधित क्विजेज भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। लास्ट में एक मॉक टेस्ट का ऑप्शन रखा गया है, यह थोड़े दिनों बाद एक्टिवेट हो जाएगा। मॉक टेस्ट में आपको सभी तरह के सीबीटी से संबंधित प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं। आप आसानी से सीबीटी के एग्ज़ाम का जो इंटरफेस है उसे आप यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे और काफ़ी आसानी से आपको समझ में आएगा कि सीबीटी में किस प्रकार से बुकमार्क करना है, किस प्रकार से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन को छोड़ने हैं। तो सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश की गई है इस ऐप में। इसके अलावा भी अगर आपके लिए कोई सजेशंस है तो ये कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आपको जो कुछ चाहिए वो यहाँ पर आप कमेंट कर सकते हैं। आपके लिए मैं हमेशा तत्पर हूँ और तैयार हूँ कि आपकी तैयारी काफ़ी सुदृढ़ हो ताकि आप एग्ज़ाम में अपने परफॉर्मेंस को बहुत अच्छे से कर पाएँ। क्योंकि law for RPF LDC channel पर जो कुछ किया गया, जो कुछ कंटेंट आपको दिया गया वो काफ़ी महत्वपूर्ण रहा और आपको आपके एग्ज़ाम में काफ़ी काम भी आया। जितने लोग भी पास हुए हैं ऑल इंडिया में, सभी लोगों का कमेंट आता है और वो कमेंट काफ़ी सराहनीय है और मुझे वह और ऊर्जा देता है। उसी ऊर्जा का यह परिणाम है कि आपके लिए यह ऐप दिख रहा है, क्योंकि बहुत लोगों का कमेंट था कि सर इंटरफेस यूट्यूब का यूज़ करते समय, वीडियोस देखते समय काफ़ी परेशानी होती है। इस कारण से मैंने आपको और अच्छा सुविधा और, और अच्छे इंटरफेस को लाने की कोशिश की है, इसलिए इस ऐप को डेवलप किया गया है, जिस पर नए प्रकार के जो भी चीज़ डाले जाएंगे सभी का नोटिफिकेशन आपके पास चला आएगा और सब कुछ आपको एक जगह मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपके लिए यह ऐप काफ़ी यूज़फुल होगा और आपके लिए वीडियो भी काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। अगर अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर लीजिए या फिर प्ले स्टोर पे जाके RPF LDC search करके उसे फटाफट इंस्टॉल कर लीजिए। चलिए तो वीडियो को यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में आपके लिए आपके सिलेबस के साथ। तो thanks for watching this video.